जय हिंद दोस्तों, मैं Ranveer Chaudhary, retired assistant commandant C R P F, RIM classes के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज अपन बात करेंगे राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर के बारे में। जो बच्चे सपना देखते हैं राजस्थान पुलिस में सब इंस्पेक्टर बनने का, जो बच्चे पहले से प्रक्रिया में चल रहे हैं, लास्ट वैकेंसी जो दो हज़ार सोलह में निकली थी उसके जो फाइनल लिस्ट अभी निकलनी है उसके बारे में और पूरी डिटेल्स बात करूंगा। मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूं। नई वैकेंसी कब तक आ सकती है और क्या संभावनाएं हैं, कितने पोस्ट उसमें हो सकती हैं, कैसे आपको तैयारी करनी है, कैसे अपने आप को मजबूत बनाना है, ये सारी चीज़ों पे अपन डिस्कस करेंगे। तो जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं वो सब इंस्पेक्टर बनने से संबंधित पूरी जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में पहले वाले वीडियो भी देख सकते हैं और इस तरह की और जानकारी के लिए ऑनलाइन तैयारी करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो जो वैकेंसी अभी चल रही थी उसमें अठारह सौ बच्चों ने जो इंटरव्यू में सफलता प्राप्त की है उनमें से अब एक कट ऑफ निकलेगी। सारी कैटेगरी वाइज मैं देख रहा हूँ बच्चे बहुत परेशान हैं कि सर मेरा नंबर आएगा या नहीं आएगा, महिलाओं के लिए अलग है, एक्स मैन अलग परेशान है। सारे बच्चों में ये लग रहा है कि किसका नंबर आएगा, किसका नंबर नहीं आने वाला है, किस कैटेगरी में कहाँ तक कट ऑफ रहने वाली है। तो दोस्तों ये बहुत उलझा हुआ मामला है, बहुत जो कट ऑफ बनने वाली है ये बहुत उलझन भरा काम है, इसमें कोई भी कयास है उनका पता नहीं चल पाएगा। सबसे पहले इसमें कैटेगरी वाइज कट ऑफ निकलेगी, फिर कैटेगरी के अंदर एक्समैन अलग से शामिल होंगे, फिर हर कैटेगरी के अंदर महिलाओं की तीस परसेंट सीटें अलग से होंगी। तो इस तरह से बहुत पेचीदा काम है कट ऑफ निकालने वाला, और ये जब R P S C final list निकालेगी तभी पता चल पाएगा। तो आप बार बार इधर उधर फोन करके अंदाजा लगा के आप परेशान मत होइए। जब जब वैकेंसी कितनी होती है ये भी अभी तक फाइनल नहीं हो पाया है। आप लोगों ने जो काफ़ी बच्चों ने बहुत अच्छा प्रयास किया है वैकेंसी बढ़ाने के लिए, एम एल ए से एम पी से जो सिफारिश करवा रहे हैं आप लोग, जो आंदोलन एक तरह से जो आप कर रहे हैं उसका भी फायदा आपको मिल सकता है। थोड़ा सा इंतजार करिए, वैकेंसी भी दो सौ पदों के लिए जो बढ़ने की संभावना है तो उसके बाद में ये फाइनल कट ऑफ निकलेगी। तो जैसे ही फाइनल कट ऑफ निकलेगी, पाँच सौ ग्यारह पदों की निकलती है या दो सौ पद और ऐड होके निकलते हैं, उसके बाद में आपका मेडिकल होगा और मेडिकल के साथ ही ज्वाइनिंग हो जाएगी। मेडिकल के टाइम ही आपका हाइट, चेस्ट, वेट वगैरह जो भी पेंडिंग है वो भी हो सकता है, और मेडिकल बहुत नॉर्मल सा होता है तो उसके लिए ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो ये तो हो गया जो बच्चे अभी तक तैयारी कर रहे थे। अब नई वैकेंसी दोस्तों बहुत जल्दी आने की संभावना है। सारी वैकेंसी जितनी यू पी एस सी की तर्ज पे आर पी एस सी भी अपना कैलेंडर जारी करे तो बहुत जल्दी कैलेंडर जारी हो सकता है, और कैलेंडर जारी होने के बाद में वैकेंसी समय पर होने की संभावनाएं हैं, बहुत जल्दी वैकेंसी निकल सकती है। और जो वैकेंसी निकलने वाली है ये आठ सौ पदों के लिए हो सकती है। तो आठ सौ पदों के लिए आपको पूरे राजस्थान में कंपटीशन होगा। इसके लिए जो बच्चे पिछली बार रह गए हैं, चाहे वो फिजिकल में रह गए, चाहे वो इंटरव्यू में रह गए, चाहे अब जो मेरिट में रह जाएंगे, तो ये रहने वाली स्थिति क्यों आती है, इस पे भी मैं आपका दो मिनट का टाइम लूंगा। ये रहने वाली की स्थिति दोस्तों इसलिए आती है कि हम अपना लक्ष्य बनाकर नहीं चलते हैं, हम कई चीज़ों पे ध्यान डाइवर्ट करके रहते हैं। जब तक आप लक्ष्य अपना एक नहीं बनाएंगे कि मुझे तो सब इंस्पेक्टर ही बनना है, और उस लक्ष्य बनाने के बाद में आपको पूरी कार्य योजना बनानी पड़ेगी और कार्य योजना बनाने के बाद में आपको लगातार मेहनत करनी पड़ेगी। दोस्तों बहुत कम पोस्ट होती है ये, और सबसे पहले जब हम रिटर्न पास कर लेते हैं तो हमें लगता है कि हम सब इंस्पेक्टर बन गए, लेकिन उसके बाद में फिर फिजिकल और शामिल होता है। फिजिकल होने के बाद में हमें लगता है कि अब तो इंटरव्यू इंटरव्यू बचा है, अब तो बन ही गए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इंटरव्यू होने के बाद में भी दो गुना बच्चे फिर बाहर निकलते हैं। तो इस स्थिति से बचने के लिए लास्ट तक हम पहुंचे, इसके लिए हमें सबसे पहले तो हमारा रिटर्न बहुत अच्छा करना पड़ेगा। और रिटर्न अच्छा दोस्तों कम समय में नहीं हो सकता। अगर आप ये इंतजार कर रहे हैं कि जब वैकेंसी निकलेगी उसके बाद में मैं रिटर्न की तैयारी करूंगा, तो वो बच्चे सफल नहीं हो पाते हैं। दो महीने, चार महीने, छह महीने की तैयारी में सब इंस्पेक्टर नहीं बना जाता है, ये चीज़ ध्यान रखिए। अगर आपको सब इंस्पेक्टर बनना है तो आपको अभी से तुरंत आपको पढ़ाई शुरू करनी पड़ेगी। और जो दो सब्जेक्ट है इसके अंदर, एक जी के का पेपर होता है और एक हिंदी सब्जेक्ट का पेपर होता है, तो वो आपको तैयारी अभी से शुरू करनी पड़ेगी। उसके बाद में कई बच्चे जो रिटर्न पास करने के बाद में फिजिकल में रह जाते हैं। तो ऐसी स्थिति क्यों आती है? क्योंकि हम सिर्फ रिटर्न पे ध्यान देते हैं, फिजिकल को अवॉइड कर देते हैं, फिजिकल पे बिल्कुल हमारा ध्यान नहीं रहता है। तो वो भी आपको साथ साथ ध्यान रखना पड़ेगा कि फिजिकल में क्या क्या होता है और उसके लिए हमें किस तरह से अभी से प्लानिंग करके तैयारी करनी है। और लास्ट में रहता है दोस्तों, इंटरव्यू का बहुत बड़ा रोल नहीं रहता है, सिर्फ इंटरव्यू है वो आपकी पर्सनैलिटी का टेस्ट होता है। तो जो स्कोरिंग है वो सिर्फ आपका रिटर्न एग्जाम है। रिटर्न जिसने स्कोर कर लिया, बहुत अच्छा स्कोर जिसने रिटर्न कर लिया, उसका फाइनल सिलेक्शन होगा ही होगा, कोई नहीं रोक पाएगा। तो अभी जो नई वैकेंसी आने वाली है उसकी डिटेल्स मैं आपको पिछले वीडियो में मैंने बता रखी है, वहां से आप देख लीजिए। और नई वैकेंसी के लिए आपको फटाफट तैयारी शुरू करने की जरूरत है। रिम डिफेंस एकेडमी ने इसी चैनल पे आपको हिंदी की क्लास अभी शुरू कर दी है, क्योंकि हिंदी दो सौ नंबर का स्कोर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये कम टाइम में बार बार बता रहा हूँ तैयार नहीं हो सकता। तो अभी से आपको हिंदी की क्लास आप अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए और दो सौ में से मैक्सिमम स्कोर करिए। उसके बाद में जो जी के वाला पार्ट है, मैथ्स रीजनिंग के जो क्वेश्चन आते हैं वो नॉर्मल होते हैं, वो आराम से आदमी बाद में भी तैयार कर सकता है, बट हिंदी सब्जेक्ट के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है और वो आपको अभी से तैयारी शुरू करनी पड़ेगी। कौन कौन इसके लिए आवेदन कर पाएंगे ये चीज़ भी आप देख लीजिए कि एज में भी दोस्तों छूट मिल सकती है। राज्य सरकार ने पिछली बार भी ऐसा किया था कि जितने साल से वैकेंसी नहीं निकली है उतने साल की छूट ऊपरी आयु सीमा में दी थी, तो इस बार भी ऐसा होने की संभावना है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। जो बच्चे दो हज़ार अठारह में एज में होंगे उनको चांस मिल सकता है, अर्थात दो साल की एज में छूट मिल सकती है।
जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता तब तक कोई नहीं कह सकता। तो सब इंस्पेक्टर अगर आपको बनना है तो दोस्तों उस रास्ते पर चलना पड़ेगा जिस पे बहुत कम लोग चलते हैं। भीड़ नहीं बनना है। भीड़ हमेशा दोस्तों उस रास्ते पर चलती है जो आसान लगता है। इसका मतलब ये नहीं है कि भीड़ हमेशा सही रास्ते पे चलती है। अपना रास्ता खुद चुनिए, अपनी पहचान आप खुद बनाइए। आप सबसे बेहतर अपने आप को खुद जानते हैं, आपकी क्या क्या कमजोरियां हैं, कहाँ कहाँ आपको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, वो आपको खुद को डिसाइड करना पड़ेगा और खुद उसी तरह से आपको मेहनत करनी है, तभी आप सफल हो पाएंगे, तभी आपके कंधे पे स्टार लगेंगे। तो अगर कंधे पे स्टार लगाने हैं, वर्दी पहननी है, सब इंस्पेक्टर बनना है, तो अपने आप को अभी से तैयार करना है, अभी से शुरुआत करनी है। अभी से तैयारी आप हिंदी सब्जेक्ट की हमारे साथ ऑनलाइन शुरू कर सकते हो। और जैसे ही लॉकडाउन खत्म होता है, कोचिंग्स खुलती हैं, इसके बाद में राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए special batch rim defence academy में चलने वाला है, जिसके लिए हॉस्टल फैसिलिटी है गर्ल्स और बॉयज़ दोनों के लिए। फिजिकल तैयारी हम कंप्लीट करवाते हैं, साथ ही इंटरव्यू तैयारी पूरी करवाते हैं और पूरा कंप्लीट पैकेज बैच आपको साथ में मिल सकता है। जो बच्चे साथ साथ ग्रेजुएशन करना चाहते हैं वो साथ में ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं, फर्स्ट ईयर में है, सेकंड ईयर में, फाइनल में, वो बच्चे सब इंस्पेक्टर का अपना सपना पूरा रिम डिफेंस एकेडमी के साथ मिलकर कर सकते हैं। लास्ट जो वैकेंसी थी, इस वैकेंसी में हमने रिटर्न की तैयारी करवाई थी बच्चों को, फिजिकल में हमने बहुत अच्छा रिजल्ट दिया और फाइनल सिलेक्शन में भी देखते हैं अभी कितने बच्चों का फाइनल सिलेक्शन होता है। अभी जो अट्ठारह सौ बच्चे हैं इसमें से पचास से ज़्यादा बच्चे रिम डिफेंस एकेडमी में तैयारी किए हुए हैं, जिन्होंने रिटर्न तैयारी किया है, फिजिकल किया है और इंटरव्यू की तैयारी की है। अब फाइनल सिलेक्शन देखते हैं कितने बच्चों का होता है जो पाँच सौ ग्यारह में अपना नाम पहचान बनाते हैं। काफ़ी बच्चे होने की संभावना है, तो आप भी हमारे साथ मिलकर अपना सपना पूरा कर सकते हो। जय हिंद, thank you, धन्यवाद।